बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। संसद में बात चल रही है इस समय सुप्रीम कोर्ट की और कानून मंत्रीKiren Rijiju जो बात कह रहे हैं वो वाकई बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है और काफ़ी लंबे समय के बाद ये बात सरकार के ध्यान में आई है और कोई बात ये कह पा रहा है, ये भी बहुत बड़ी बात है। तो बातों से बातों से आगे निकलते हैं और ये जो सुप्रीम कोर्ट में जजों की नियुक्ति का जो मामला है, जज खुद तय कर लेते हैं कि किसको नियुक्त करना है। देश के सबसे बड़े न्याय मंदिर में कुर्सी का जो हस्तांतरण है वो वंशवादी यानी कि उत्तराधिकारी पद्धति से होता है, या इसके लिए कोई संवैधानिक प्रक्रिया है? इस पर जब ये कोशिश की गई जानने की, ये जानने का आम जनता को कोई हक नहीं है, ये बात भी खुद सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया और निर्णय सुना दिया, जिसके संबंध में सवाल किया गया था। मतलब ये कि जजों की नियुक्ति संबंधी कोलेजियम सिस्टम में चुनाव का क्राइटेरिया क्या होता है, ये उसी तरह रहस्य रहेगा जैसा कि पुलवामा में आरडीएक्स कैसे पहुंचा। अब इस रहस्य कोई पर्दा नहीं उठा पाया। बस वैसे ही सूचना के अधिकार कानून के तहत ये पूछने की जरूरत की गई कि भाई बता दो, जिनको आप हमारा न्याय करने का अधिकार दे देते हो उन्हें आप किस आधार पर चुनते हो, कोलेजियम मीटिंग में आखिर क्या बातें होती हैं। जवाब आया कि हट बुड़बक, कुछ भी सवाल पूछता है, नहीं बताते, जाओ। अब क्या कर लोगे? आप सरकार से सवाल कर सकते हैं, उसकी आलोचना भी कर सकते हैं, ये बात खुद सुप्रीम कोर्ट कहता है, लेकिन अदालत में जजों की नियुक्ति की प्रक्रिया पर सवाल नहीं पूछ सकते। और तो और खुद कानून मंत्रीKiren Rijiju, जो कि इसी सरकार में कानून मंत्री हैं, उन्होंने इस प्रक्रिया पर सवाल उठा दिया तो उधर से धमकी आ गई कि ज्यादा इंटरफेयर मत करो, वरना जिस तरह तुम लोगों को कानून बनाने का अधिकार है तो हमारे पास भी उसकी समीक्षा का अधिकार है, ज्यादा उड़ो मत। हम्म, इशारों को अगर समझो तो राज को राज रहने दो, ये गाना आपने सुना होगा। ये मत भूलो कि EVM की वजह से तुम्हारा वजूद है और इसके खिलाफ सैकड़ों सबूतों के बावजूद मामले को सिर्फ इसलिए टाल रखा है कि तुम बचे रहो। एक भी फैसला अगर EVM के खिलाफ लिख दिया तो न जो कोलेजियम के खिलाफ बोलने वाले मंत्री रहेंगे और ना ही सरकार। तो भलाई इसी में है कि भाई तेरी भी चुप और मेरी भी चुप। वैसे साधारण भाषा में इसको ब्लैकमेलिंग कहा जाता है। कोलेजियम से बेटे बेटी साले भतीजे की नियुक्ति होने दो, लेकिन मंत्री तो मंत्री, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति भी बोलने लगे। अब उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों की नियुक्ति जजों द्वारा किए जाने, NJSC national judicial appointment commission act को सुप्रीम कोर्ट द्वारा नियस्त किए जाने की कड़ी आलोचना की। पहली बार उन्होंने अपनी राय 26 नवंबर को संविधान दिवस समारोह में की और उसके बाद फिर M L Singhvi memorial lecture में उन्होंने ये बात रखी थी। फिर वहीं लगभग राय जो है उन्होंने राज्यसभा में पदेन सभापति से अपने संबोधन में भी रख दी। उपराष्ट्रपति की आलोचना का मुख्य बिंदु ये है कि सुप्रीम कोर्ट संसद से ऊपर नहीं है, क्योंकि जनतंत्र में जनता की भावना संसद के माध्यम से ही अभिव्यक्त होती है। फिर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भी सुप्रीम कोर्ट में संविधान दिवस समारोह में विचाराधीन कैदियों के प्रति न्यायपालिका के सुस्त रवैये के लिए न्यायाधीशों को फटकार लगा दी। उसी कार्यक्रम में कानून मंत्री ने टिप्पणी की कि केंद्र सरकार न्यायाधीशों की नियुक्ति में सामाजिक विविधता के लिए प्रतिबद्ध है और हाई कोर्टों के माननीय मुख्य न्यायाधीशों से अनुरोध करती रही है कि वे नियुक्ति के लिए प्रस्ताव भेजते समय इस बात का ख्याल रखें। इसके जवाब में सुप्रीम कोर्ट के जज लगातार ये बात कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के कारण कोलेजियम सिस्टम देश का कानून है और इसके विरोध में कही जा रही बातों को वे गंभीरता से लेते हैं। इधर उन्होंने ये भी कह दिया कि इस सिस्टम पर पब्लिक डोमेन में चर्चा मत करो। आप बताओ कि आरटीआई से सूचना मिलना तो दूर, आप इस बारे में बात भी नहीं कर सकते भैया। शायद इसीलिए देश के पहले कानून मंत्री रहे बाबा साहब ने भी ये बात कही थी कि भाई चीफ जस्टिस भी आखिर है तो इंसान ही, उनमें भी तमाम खामियां जैसे कि राग द्वेष हो सकते हैं। जजों की नियुक्ति में चीफ जस्टिस को पूरी तरह से निर्णायक अधिकार देना खतरनाक होगा। ये बात उन्होंने 24 मई उन्नीस सौ उनचास को कह दी गई। अब सरकार के मंत्री और उपराष्ट्रपति जैसे संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति को अब वो बात याद आ रही होगी, लेकिन अपने लिए राजनीतिक लाभ वाले कई फैसले इन्हीं जजों से जो लोग करवा चुके हों वो लोग भी लाचार है। उनके पास इनको रिटायरमेंट के बाद राज्यसभा या कहीं और सेट करने के अलावा कोई चारा भी नहीं बचा है। वैसे देखा जाए तो अदालतें भी इसीलिए होती हैं कि राजनीतिक सत्ता निरंकुश न हो जाए, जनता के प्रति राजनीतिक सत्ता जो है वो उसकी जवाबदेही बनी रहे। लेकिन जब लाभ का खेल दोनों बराबर मिलकर खेलना शुरू कर दे तो फिर जनता के पास हाथ मलने के अलावा कोई चारा नहीं बच जाता। कोलेजियम सिस्टम उन्नीस सौ तिरानवे में तब आया जब मंडल कमीशन और राजनीति में पिछड़ा वर्ग उभर कर आ रहा था। ये एक प्रतिक्रांति थी जिसका मूल मकसद था कोर्ट को पिछड़ी जातियों के हाथ में जाने से रोकना। देश की उच्च न्यायपालिका में खासकर महिलाओं, एससी, एसटी और obc के मामले में विविधता की भारी कमी है।
सुप्रीम कोर्ट के 27 न्यायाधीशों में सिर्फ तीन महिला जज हैं, दो एससी और एक obc समुदाय के हैं। एसटी समुदाय से तो कोई है ही नहीं। आज़ादी के बाद से सुप्रीम कोर्ट में नियुक्त होने वाले न्यायमूर्ति एच के सेमा एसटी समुदाय के इकलौते जज रह चुके हैं। परिणाम ये हुआ कि कमजोर तबकों के लिए जो कानून बने उसका मजाक उड़ाने वाले भी जज आने लगे। एक ऐसा ही मामला पिछले दिनों पटना हाई कोर्ट में नजर आया, आप भी देखें।
भारती जी रिजर्वेशन पर आए थे नौकरी में क्या? समझ गए नाम
आप तो जरूर समझिएगा बात।
तो कुल मिलाकर स्थिति वही बन गई जिसकी आशंका बाबा साहब ने संविधान लागू होने से पहले जता दी थी। और ये खेल कब तक जारी रहेगा ये सिर्फ और सिर्फ आम जनता की जागरूकता पर निर्भर करता है। अब संसद में कानून मंत्री ने यह इशारा तो कर दिया है कि सरकार जजों की नियुक्ति के लिए नई व्यवस्था बनाने की कोशिश कर रही है,
सबको पता है कि जुडिशरी में रिजर्वेशन नहीं है, फिर भी कुछ प्रथा ऐसा है जिसको हम मानते हैं। जैसे कैबिनेट फॉर्मेशन में कोई रिजर्वेशन नहीं होता है, लेकिन प्रधानमंत्री जी सब जाति, सब धर्म और सब इलाका का ध्यान में रखते हुए कैबिनेट फॉर्मेशन होती है। इसी प्रकार से जुडिशरी को लेकर के जो आखिरी पत्र हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के लोगों को जो लिखा है, उसमें हमने ये आग्रह किया कि जब आप नाम भेजेंगे, ऐसे नामों को आप ध्यान में रखा जाए जो वंचित वर्ग के लोग हैं, क्योंकि आज तक इतिहास में सुप्रीम कोर्ट में शेड्यूल्ड ट्राइब एक ही जज हुए हैं, जस्टिस सेमा जो नागालैंड से आते हैं। आज तक एक सिर्फ शेड्यूल्ड ट्राइब के लोग एकमात्र रिप्रेजेंट करने का मौका मिला और आज हमारे पास चार शेड्यूल कास्ट के जज हैं। लेकिन मैं ये नहीं कहना चाहता हूं कि कितने जाति से कैसे लेना चाहिए, मैं इसका नहीं कर रहा हूं। माननीय सदस्य ने पूछा है तो मैं इसको जवाब दे रहा हूं। तो रिजर्वेशन नहीं होने के बावजूद भी हमने आग्रह किया है कि कोशिश करें कॉलेजियम कि सब जाति को किसी न किसी रूप से जुडिशरी में रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए।
लेकिन वो इस कोशिश में कितने कामयाब होंगे ये तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि उधर कोलेजियम समर्थक जजों के पास भी ईवीएम वाला मुद्दा है जो सरकार को निपटा सकता है। तो मामला बड़ा नाजुक है। मुझे नहीं लगता कि इस लड़ाई में मोदी जी के मंत्री जीत पाएंगे। और तब तक गाली देने, पान या रोटी चुराने ऐसे छोटे-छोटे मामलों में लाखों आरोपी की सुनवाई के लिए वो इंतजार करते रहेंगे और अर्नब गोस्वामी के लिए रात में कोर्ट खुलते रहेंगे। इस मामले में आपकी क्या राय है ये आप बताएं। बहुत-बहुत धन्यवाद।